सब बात आगये द्यादा बैठ जाओ चलो धनेवाद मैं माने सभापती जी आपका धनेवाद करता हूँ कि आपने मुझे मेरी बात रखने का मौका । मैंनेवर जिस छेटर से मैं आता हूँ नगीना से वहां मेरी माँग है कि नेटोर में इम्स होस्पिटल बनवाय जाए क्योंकि वहाँ पर एक भी हायर सेंटर नहीं है नगीना के सेरकोट में सामुदाइक स्वास्त्रे केंद्र का निर्मान करा जाए बहुत जरुत है सर नगीना के ग्राम चक सहजनी में स्पताल है एसीजी मसीन है उक्षिजन है लेकिन चलाने वाला स्टाफ निया डाक्टर अवेलिबल करा जाएं सर नगीना के धामपुर में स्वास्ते केंद्र बना था सामुदाइक स्वास्ते के 2018 में लेकिन डाक्टर ही नहीं है सर तो डाक्टर नहीं होंगे तो लोग की जान जाती है इसलिए आपसे मांग है कि ये इसको पूरा किया जाए नगीना के जलालाबाद कस्वे में सरकारे स्पताल के जरुद है नगीना के शिहरा कस्वे में सी एसी में एक्स रे मसीन और अल्टासांड मसीन ही नहीं सर शेवरा में एक भी सरकारी एंबूलेंट नहीं है उसकी व्योस्ता होनी चाहिए सैसपुर नगर में मात्र एक प्राथमिक चिंग साल है और वो छे बैड़कार दो बज़ेक बार डॉक्टर नहीं मिलता कोई महिला नहीं है बहुत परिशानी होती चेतर के लोगों को नेटोर में सरकारी होस्पिटल में एक्स रे मसीन नहीं है और गाइनोलिजिस्ट भी नहीं है धर साथ-साथ कोई नाइट सिफ्ट में कोई डॉक्टर नहीं मिलता सर मैं जाके कई बार मैंने देखा है साथ-साथ-सर गरा कि जेब का क्या हाले किसे छिपावानी है मोदे इलाई से बैतर होता है बजाओ मेरी मांग है कि बचाओ के लिए मेडिकल कैम जागुता कैम लगाए जाए साथ-साथ माने वर वैसे तो सरकार कह रही है कि हम विश्गुरू बनने की तरफ बढ़ रहे हैं पांच वी अर्थ वे उस्ता है लेकिन विक्षित भार्थ की नो प्रात्मिक्ताई थी उनमें कि पैस हम आप करें कर देता हूं सर ए दॉक्टर निये तो इनकी डॉक्टरों की मांग पूरी कर दिया साथ-साथ जो जनता के पैसे से मानने वर यह बहुत इंपोर्टन्ट है जो सुख सुईदा ले रहे चाहे वह अभी नेता हो नेता हो नयादीस हो सुरक्षा परताप कोई भी वैवसाई हो आईएस ओ आईप के सदस उनके लिए मरीजों के लिए अगर एम चैसे होस्पिटल में सुनवाई नहीं होगी सर क्या फैदा होगा उस लेटर का इसलिए मेरी माप से मांग है आज हाला देके सर अगर कोई मामारी आजा पहले तो मैं कुद्र से प्रात्रा करूँ आए अगर आजाए सर क्या न सुन निपरहर में डैलेट में आये थे और जो स्वास संबंदी है उनके लिए अध्यक जी ने कृपा की है कि सभी को उसर दे दिया जाए तो जो स्वास से संबंदी विसे हैं उस पे दो-दो मिनिट आप अपनी बात रखे तो काप